हेई गाइस वेल्कम बैक एवर्वन मैं हूँ एंश और आज मैं अपनी इस टेक्निकल वीडियो में लेके आया हमके पास महिंदरा की एक्ष्वे 500 का प्राइस लेज तो गाइस महिंदरा एक्ष्वे 500 कमस विद 17 वेरिंट जिसमें से आपको दो टाइप के इंजन और दो से शुरू हो के यह रेंज जाती है 17.85 लेक्स तक और इस बीच में काफी सारे मॉडल्स दिये गए हैं चैसे की डब्लू 4 1.9 और इसका सीजी है 1997 CC और इसके साथ का जो दूसरा है वो है डब्लू 4 जिसका सीजी है 2179 जो डब्लू 6 है रमदब दूसी रेंज है वो है डब्ल डब्लू 8 म जो वो 1.99 है वह है 1997 CC और डब्लू जो है वो जो इसका दूसरा वरेंट है нав एula है 2179 CC और इसमें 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 इतना है कि इसमें डब्लू 8 8 WD में आपको all wheel drive का ये feature आपको मिल जाता है इसके लिए गाड़ी around 1 lakh महेंगी पड़ती है यहन की W8 का price 15.82 lakhs है और W8 AW का price 16.54 lakhs है W10 के अगर बात करें कि जिससे अगर हम इसके third variants में आ जाते हैं तो इसका third part है वह है W10 1.99 जिसका price 16.55 lakhs और W10 है उसका price 16.75 lakhs W10 AWD का है वह 7.8.5 lakhs का है और इन तीनों में जो है वह W10 1.99 में आपको manual transmission में लेगा जैसे कि मैं भी manual के discuss कर रहा हूं और इसमें आपको CC जो है 1997 CC मेलता है 16.55 lakhs में और W10 जो है वह 2179 CC का है जिसमें कि आपको 16.75 lakhs का 16.75 lakhs का आपको ये पढ़ता है W10 AWD की बात करें तो W10 और W10 AWD में वही difference है जो मैंने W8 के लिए बताया है W10 और W10 AWD में सिफ AWD रामक के feature का difference है यानि कि W10 AWD में सिफ AWD एक feature डालने से इसका price एक लाक रुपे बढ़ जाता है तो आपको सिफ AWD के एक feature के लिए आपको 1 lakh extra कर्च करने पड़ेंगे तो ये तो गाइस था है Manual Variants के लिए तो हम बात करने कि इसमें Automatic Variants कितने आते हैं Automatic Variants इसमें सिफ में आपको पहले बता है कि इसमें 17 Variants आते हैं टोटल जो की 10 Manual के लिए जो मैंने बता दिये और Automatic के लिए आते हैं 7 Variants जो की अब मैं बताता हूँ जो है W680 यानि की Automatic Transmission 1.9 जिसकी जो है नए 2000 CC का और W680 यानि की Automatic Transmission वो है 14.95 लाक्स का और उसका CC है 2200 और W8 और W880 और W1080 1.9 और W1080 और W9AWD 80 इन सब के जो प्राइस है वो Automatic के 14.8 लाक्स जुदू के 18.89 लाक्स एक जाते हैं और इसमें काफी सारे आपको Number of Models मिलता है जैसे कि आपको W10 के लिए 3 Models मिलेंगे W8 के लिए 2 Models मिलेंगे और W6 के लिए 2 Models मिलेंगे जो है W680 1.9 जो आपको 14.8 लाक्स का मिलेगा और उसमें आपको 2000 CC का मिलता है W6 जो है वो जो W680 है वो है 14.95 लाक्स W880 1.99 वो है 16.76 लाक्स एन W880 यानि की Automate Transmission जो है 16.89 लाक्स W1080 1.99 17.62 लाक्स एन W1080 17.66 लाक्स एन W10AWD 80 एस 18.89 लाक्स यानि की गाईस ऐसा हो सकता है की डिफरेंट स्टेट्स में डिफरेंट सिटीज में अलग-अलग प्राइस हों क्योंकि कई जगा और कई स्टेट्स में अलग-अलग प्राइस और एक-शूर्म प्राइस और ऐसे tax होता है, road tax होता है और cooperation tax होता है, वो अलग रह सकता है ये तो एक्ट, ये जो price मैं आपको बता रहा हूँ, ये है एक showroom price दिल्ली के, क्योंकि ये सब price महीं से ही generate किये गए है तो guys अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरा चानल और मेरी वीडियो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले Thanks for my watching video, stay amazed and stay tuned for my next video